खरगोन जिले के Bhagwanpura तहसील में पत्रकार संघ ने पुलिस थाने पहुंचकर पुलिस अधीक्षक के नाम ज्ञापन सौंपा, जिसमें क्षेत्र की कानून व्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए डायल हंड्रेड वाहन की मांग की। Bhagwanpura थाना क्षेत्र 75 किलोमीटर वर्ग क्षेत्र में फैला हुआ है, जिसके अंतर्गत कई वनांचलों सहित दूरस्थ ग्रामीण अंचल आते हैं। इन वनांचलों में आए दिन छूट-पुट घटनाएं होती रहती है, जिसे लेकर आम नागरिक को डायल हंड्रेड पर कॉल करने पर बिस्टान थाना क्षेत्र की डायल हंड्रेड का आश्वासन मिलता है। चूँकि यह अन्य थाना क्षेत्र होने के कारण Bhagwanpura थाना क्षेत्र काफी दूर पड़ता है, ऐसी स्थिति में फरियादी को कभी-कभी घंटों इंतजार करना पड़ता है या फिर संबंधित डायल हंड्रेड के थाना क्षेत्र की कार्रवाई होने के कारण डायल हंड्रेड सौ यहाँ पर पहुँच नहीं पाती है। ऐसी स्थिति में फरियादी को घटनास्थल से मुख्यालय Bhagwanpura थाने आना पड़ता है। चूँकि Bhagwanpura थाना क्षेत्र अन्य थाना क्षेत्र से काफी बड़ा है, इसीलिए मुख्यालय पर सौ की आवश्यकता है, जिसकी मांग ग्रामीणों एवं Bhagwanpura तहसील पत्रकार संघ द्वारा लंबे समय से की जा रही है। ज्ञापन सौंपने के दौरान जिला पत्रकार संघ जिला उपाध्यक्ष राधेश्याम पाटीदार, तहसील अध्यक्ष संजय सोलंकी, उपाध्यक्ष रोहित मालवीय सहित अन्य पत्रकार साथी मौजूद थे। Bhagwanpura से राधेश्याम पाटीदार की रिपोर्ट।
थाना Bhagwanpura क्षेत्र में डायल हंड्रेड नहीं है। ग्रामीणों की मांग और पत्रकार पत्रकारों की मांग पर उन्होंने एक आवेदन पत्र ज्ञापन दिया है।
Bhagwanpura थाना क्षेत्र में थाना प्रभारी महोदय को ज्ञापन सौंपा गया है डायल हंड्रेड के संबंध में। हमारा Bhagwanpura थाना क्षेत्र है जो पिचहत्तर किलोमीटर वर्ग क्षेत्र में फैला हुआ है। वैसे बिस्टान में डायल हंड्रेड है, पर कभी कभी डायल हंड्रेड पर फ़ोन किया जाता है और गाड़ी बहुत लेट भी आती है। डायल हंड्रेड Bhagwanpura में नहीं होने के कारण आज तहसील पत्रकार संघ एवं ग्रामीणों की मांग पर ज्ञापन दिया है। पहले भी शासन प्रशासन को अवगत कराया गया था, लेकिन उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। हमने आज ज्ञापन दिया है थाना प्रभारी महोदय को। उन्होंने आश्वासन दिया है कि इस ज्ञापन को आगे भेजा जाएगा और जल्द ही इस पर कार्रवाई की जाएगी।